जन्पद अलीगर में गोणा पुलिस ने मुडवेड के दौरान शातिर गौकस को घायल कर गिरफतार कर लिया है उसके कबजे से अबैद असला कार्तुस बागौकसी का सामान दरामद हुआ है बरिष्ट पुलिस अदिक्षक संजीब सुमन द्वारा जन्पद में अपराद की रोखथाम और अपरादियों की गिरफतारी के लिए लगातार अभियान चलाया जा रहा है अभियान के किरम में गोणा पुलिस की मुटबेड हो गई इस दोरान बांचित अभियोक्तों मतीन पुत्र मुन्या निवासी महला काजी पला थना टपल जन्पद अलिगर को किनबासा नहर पुल से अर्णिया की तरफ खेट थना गोणा जन्पद अलिगर से ग्रफतार किय गया है पुलिस के मुताबिक रात्री में तिरमासा नहर पुल के पास दोराने चेकिंग एक संदिग्द कार को रोकने का प्रयास किया गया तो अभियोक्तों गर कार दूसरे रास्ते से लेकर फरार हो गया कार को रोकने का प्रयास किया गया तो अभियोक्तों दोरा पुलिस पार्टी के उपर जान से मारने की नियत से फायर कर दिया गया पुलिस टीम द्वरा अत्मरक्षार्ट में फायरिंग की गई जिसमें अभ्यूक्त मतीन को पैर में गोली लगने से वए घायल हो गया जिसके बाद उसे ग्रफतार कर अस्पताल में भरती करा दिया गया के खिलाब मुकदना दर्च किया गया है वहीं अमान पुत्र इसलाम निवासी खैर जनपद अलीगर नाजिम पुत्र इसलाम निवासी जनपद अलीगर अंदेरे का फायदा उठाकर मौके से फरार हो गए जिनकी तलास में पुलिस लगातार कॉमिंग कर रही है पुलिस टीम द्वारा पीच्छा करते मां पहुजा और उनको पखड़ने का प्रयास किया गया तो उनको के द्वारा जान समाने की में से पुलिस टीम पर फायल कर दिया जाए पुलिस टीम द्वारा वे उनको ललगारते वह आत्म सवनपड के लिए इन तो उसको ब्राद मिनकर ड़ारा थारिंग जाजे रती गए तो पुलिस टीम द्वारा वे सहीव दूरूप से आत्म अच्छा उनको फारिंगी गए इससे एक बदमास घालों में इसका नाम पता और मौके पर होई इस गाटना के संबंध में अभियोग पंजगीत करके आवश्यक विदिक कारवाई की जाएगी मौके पर फिलिन की टीम को बुला करके अन्य आवश्यक नियुमार्सवार कारवाई कराई